हम पहुँचे हैं हांसी के विधायक विनोद भ्याणा की कोठी पर और जानने का प्रयास करेंगे कि शहर हांसी के लिए किस प्रकार की योजनाएँ मंजूर की गई है और कहीं ना कहीं आपको बता दें कि हांसी के लिए कई करोड़ों का जो योजनाएँ मंजूर हुई है, उसको लेकर हम बातचीत करने का प्रयास करेंगे। हांसी के विधायक विनोद भ्याणा भीतर है और उनसे चर्चा करेंगे इस मामले को लेकर। हम चलते हैं भीतर की ओर। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना ललित भारद्वाज, आप देख रहे हैं Haryana Pol Khol News. इस समय की सबसे बड़ी खबर आ रही है हांसी से, जो आपको बताने जा रहे हैं, जो आपके लिए जानना जरूरी है, बेहद जरूरी खबर आ रही है हांसी से कि हांसी को सौगात मिल चुकी है, कई करोड़ों रुपए की सौगात मिल चुकी है। अब जो जिस पर कार्य शुरू होने जा रहा है वो आपको हम बताने जा रहे हैं। आपको यही बता दें कि हांसी अब जिला बनने की ओर अग्रसर हो चुका है, प्लानिंग शुरू हो चुकी है और क्या कार्य पर अब काम होने जा रहा है, इसको लेकर हांसी के विधायक विनोद भ्याणा से चर्चा करेंगे। देखिए पूरी वीडियो। सर, सबसे पहले आपका Haryana Pol Khol News में स्वागत है।
धन्यवाद ललित जी, आप बहुत बहुत धन्यवाद, आपको प्रणाम और आपके सभी दर्शकों को भी मेरा नमस्कार।
सर, सुनने में आया बड़ी बड़ी घोषणाएं जो मंजूर हुई है, क्या क्या मंजूर किया गया?
ऐसा है ललित जी, एक जनप्रतिनिधि का काम है अपने इलाके की समस्याएँ जाके सरकार को बताना और संघर्ष करके सारी जितनी समस्याएँ हैं उन समस्याओं से निदान दिलवाना। हमारे हांसी में बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत थी। जैसे सबसे पहले अगर मैं आऊँ तो हमारा जो बी एंड आर का रेस्ट हाउस है, ये मुझे लगता है कि सत्तर साल पुराना रेस्ट हाउस है और आज शहर की ज़रूरत थी कि एक नया रेस्ट हाउस यहाँ बने। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमने नया रेस्ट हाउस मंजूर करवा दिया है, जो कि छः करोड़ रुपए की लागत से तीस तीन मंजिला रेस्ट हाउस हांसी में नया बनेगा। और वो इसी पुराने वाली रेस्ट हाउस की जगह एंट्री करते ही जो जहाँ डीएसपी का ऑफिस है, उस बिल्डिंग को तोड़ करके नया रेस्ट हाउस बनाया जाएगा और इसके लिए जल्दी ही टेंडर होएगा। इसी तरह से अगर हम जिक्र करें तो हमारा जो मिनी सेक्रेटरीट है वहाँ वो दो मंजिला है, क्योंकि काफ़ी डिपार्टमेंट होते हैं तो हमारा जिला पुलिस हो गया। हांसी पुलिस जिला होने के बाद एक स्टोरी पूरी एसपी साहब ने ले ली, एसपी पुलिस कार्यालय बन गया एक पूरी मंजिल में, और एक एसडीएम और तहसीलदार के लिए हो गया। अब दिक्कत ये है कि बाकी डिपार्टमेंट जगह जगह खुले हुए हैं, जिससे आम जनता को परेशानी होती है। तो मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी से प्रार्थना की थी कि एक मंजिल यहाँ और बना दी जाए ताकि हमारे सारे विभाग यहीं पे आ जाएं। तो निश्चित तौर पे एक मंजिल की उन्होंने मंजूरी दे दी और जल्दी वो भी कार्य रूप शुरू होगा। इसी तरह से अगर हम जिक्र करें, हमारे यहाँ ढाणा साइड से जब हम एंटर करते हैं हांसी के लिए, या हिसार साइड से निकलते हैं या उधर से एंटर करते हैं, इसमें से कुछ इलाका जो शहर का इलाका है ये फोर लेन ऑलरेडी है, और बाकी कुछ इलाका जैसे हिसार से आए तो भाई जी के होटल तक, या उधर से आए ढाणा की साइड से आए तो मिनी सेक्रेटरीट तक, ये सिंगल रोड था जिससे हमेशा एक्सीडेंट वगैरह होते रहते थे। तो मैंने माननीय मैंने विधानसभा में ये आवाज़ उठाई थी और माननीय हमारे उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला जी ने विधानसभा में विश्वास दिलाया था कि हम ये सड़क बना देंगे। तो मुझे कहते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि ये हमारा काम पाइपलाइन में है और जल्दी ही ये अप्रूव होके इसके भी जल्दी टेंडर हो जाएंगे। इसका करीब करीब चवालीस करोड़ रुपए का एस्टीमेट है जो कि मंजूर होके जल्दी टेंडर लग जाएंगे। उससे हमारे शहर में जहां एक्सीडेंट कम होंगे वहां एक सुंदर शहर भी नज़र आएगा, क्योंकि शुरू से आखिर तक सारी लाइटनिंग वगैरह और ब्यूटिफिकेशन का काम होगा, तो आपको लगेगा कि आप एक अच्छे शहर में घुस रहे हैं। इसी तरह से हमारी सड़क जो बी एंड are की सड़क है, जींद चुंगी से लेकर के जींद चौक विश्वकर्मा चौक तक, ये सड़क इसमें हमने पानी की नई लाइन जो कि हमेशा टूटी रहती थी, पचास साल साठ साल पहले की लाइन थी, उसको नई लाइन बनवाने के लिए हमने दो करोड़ रुपए मंजूर करवाए हैं। वो नई लाइन डलेगी, नई लाइन डलेगी तो सड़क खुदेगी। इसी तरह से वहाँ स्टॉर्म वाटर की लाइन भी आप देख आपने देखा होगा वहाँ डाली जा रही है, तो वो भी सड़क खुदी पड़ी है। ये बात सही है कि जनता को कुछ दिन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, मगर वो सड़क भी हमने मंजूर करवाने के लिए वो काम भी पाइपलाइन में चल रहा है और नई सड़क सीसी की सड़क वो भी बनवाएंगे। इसी तरह से अगर हम जिक्र करें अंबेडकर चौक से लेके बरसी गेट और लाल सड़क होते हुए हम पटेल चौक डडल पार्क चले जाएं, तो ये सड़क भी हमारी काफ़ी पुरानी सड़क है और इस सड़क को भी हम नई सड़क सीसी का काम करवाएंगे। इसी तरह से कुछ गांव की सड़कें हैं, जैसे हम यहाँ से हांसी से ढाणी राजू पुट्ठी जाएं तो वो सड़क भी जीर्ण क्षीर्ण अवस्था में है, टूटी पड़ी सारी, उसके लिए भी मंजूरी के लिए सारे कागजात एस्टीमेट पाइपलाइन में हैं, जल्दी मंजूर हो जाएंगे।
तो कितने का प्रोजेक्ट है ये टोटल जितना?
मैं समझता हूं कि अगर इन सारे कामों का लेखा जोखा करें तो करीब 100 करोड़ से ज़्यादा, 120, 110, 20 करोड़ रुपए के काम हैं जो कि हमारे कुछ पाइपलाइन में है और कुछ अप्रूव हो चुके हैं। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का और माननीय उप मुख्यमंत्री जी दुष्यंत चौटाला जी का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मेरी प्रार्थना को माना और इतने सारे काम हमारे करवाने की मंजूरी दी।
मान लिया जाए कि हांसी को जिला बनने की ओर अग्रसर अभी।
ऐसा है, अभी कोरोना काल है और निश्चित तौर पे हांसी पुलिस जिला है और इसके बाद अगर कोई भी जिला नया बनता है तो सबसे पहला हक हांसी का है और हम पूरे प्रयासरत हैं कि जली जल्दी ही हांसी को जिला बनाए बनाएं। और मैं समझता हूं कि जैसे ही हम कोरोना वरोना से मुक्ति पा लेंगे तो निश्चित तौर पे हम माननीय मुख्यमंत्री जी से प्रार्थना करके हांसी को जिला बनाने का प्रयास करेंगे।
तो भैंस साहब, एक देखा गया कि यूनिवर्सिटी बनती है, कई विधानसभा क्षेत्र में यूनिवर्सिटी बनी है, तो अगली यूनिवर्सिटी कोई बनती है या विश्वविद्यालय बनता है इस जिले में, तो क्या रहेगा कि हांसी प्राथमिकता रहेगी?
आप हिसार ज़िले की बात छोड़ दो ना, आप कहो कि हांसी ज़िले में यूनिवर्सिटी बननी चाहिए। जब हांसी जिला बन जाएगा तो यहाँ यूनिवर्सिटी भी बनेंगी, सब कुछ बनेगा, सारी सहूलियत होंगी।
तो इस जिले के लिए आप पूरा अग्रसर रहेंगे, आप प्रयास
मैं मैं पूरी तरह से प्रयासरत हूँ और भगवान ने चाहा तो हम जिला बनाने में जल्दी ही इसको हम अपनी मंजिल प्राप्त करेंगे।
बहन साहब, एक बीच बीच में बात आती है कि हांसी में नगर परिषद में घोटाले हुए हैं, तो कार्यकाल डेढ़ साल हो गया आपने विधायक बनने में, तो उस दौरान क्या लग रहा है आपको?
देखिए ललित जी, जितनी भी आवाज़ें उठी हैं, घोटाले की उठी हैं या गड़बड़ की कोई भी आवाज़ उठी है, तो वो आवाज़ें उठी हैं जो मेरे कार्यकाल शुरू होने से पहले की हैं। मैं भगवान से डर के कहता हूँ, परमात्मा की कृपा से मेरे कार्यकाल के बाद ना तो कोई घोटाला हुआ और ना ही कोई आज तक इल्ज़ाम लगा कि इस काल में ये जो भी घोटालों का चर्चा हो रहा है वो मेरे कार्यकाल से पहले का है। वो ठीक है, सरकार जांच करेगी, अगर कोई दोषी होगा तो उसको सजा मिलेगी।
इसके अलावा कई कई और योजना क्या क्या है हांसी शहर के लिए?
हांसी शहर के लिए कोई भी ऐसा कार्य जो हांसी शहर में ज़रूरत होगी या देहात में, हम हर कार्य को करवाएंगे जिसकी भी हम ज़रूरत समझेंगे। जैसे पीने का पानी है, आज पूरे शहर में लाइनें डाल रहे हैं, सीवरेज का कहीं मिक्सिंग आ रही है तो लाइनें बदली जा रही हैं। इसी तरह स्ट्रॉम वाटर की आप देखो कि जहां पानी भरता था वहां सारी स्ट्रॉम वाटर की, बरसाती पानी की निकासी के लिए लाइनें डाल रहे हैं। तो जो भी इस शहर की ज़रूरत होगी, हर ज़रूरत को पूरा करने का प्रयास करेंगे।
मैंने सब देखा कि कई बार रोड बन जाते हैं, उसके बाद पाइपलाइन बिछाई जाती है, रोड पाड़ा जा रहा है, ये भी दिक्कत बहुत है जी। बनाए जा रहे हैं रोड, फिर पाड़ जा रहे हैं, फिर लाइन बिछाई जा रही है, काफ़ी जगह देखने को मिला है।
ललित जी, हमने सारे के सारे डिपार्टमेंट इकट्ठे किए थे और सारे डिपार्टमेंट्स को बुलाया था और साफ इनको निर्देश दिए हैं कि कोई भी डिपार्टमेंट आपस में तालमेल के बिना कोई काम ना करे। अगर पब्लिक हेल्थ ने काम करवाना है तो नगर परिषद से तालमेल करे, नगर परिषद ने कोई काम करवाना है तो पब्लिक हेल्थ से, बी एन आर से काम वो तालमेल करे कि आपने यहाँ कोई लाइन तो नहीं डालनी, आपने कोई किसी किस्म का यहाँ खुदाई तो नहीं करनी। तो उनसे आपस में तालमेल होने के बाद अगर उन्होंने लाइन डालनी है तो उनको निर्देश दिए हैं पहले लाइन डलवाओ, उसके बाद सड़क बनेगी। तो ऐसा तालमेल से मैं समझता हूँ कि आगे से ऐसा काम नहीं होगा कि पहले सड़क बन जाए फिर उसमें लाइन डले, तो उससे बड़ा नुकसान ज़्यादा होता है। तो इसलिए इनको बैठा के इसका तालमेल करने, करने के लिए इनको कहा गया है।
ये थे विनोद भ्याणा हांसी से विधायक। उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि हांसी शहर के लिए 100 करोड़ से अधिक की योजनाएं मंजूर हो चुकी है और इस पर कार्य जल्द शुरू हो जाएगा। आपको बता दें कि हांसी को जिला बनाने की ओर तैयारी की जा रही है और हांसी जिला बन जाएगा तो हांसी में यूनिवर्सिटी, विश्वविद्यालय और उद्योगों की स्थापना होगी। Haryana Pol Khol News के लिए ललित भारद्वाज की खास रिपोर्ट।